आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे ALEXANDER POPE की लिखी हुई एक poem Ode on Solitude. Poem को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को सॉलिट्यूड वर्ड का मतलब बता देता हूँ। तो एक होती है लोनलीनेस, एक होता है सॉलिट्यूड। दोनों में फ़र्क क्या है भाई? दोनों का मतलब होता है अकेला रहना, लेकिन लोनलीनेस में हम ऐसे अकेले रहकर दुखी रहते हैं, जबकि सॉलिट्यूड में इंसान अपने अकेलेपन को एंजॉय करता है। ALEXANDER POPE ने साल 1700 में इस पोएम को सिर्फ 12 साल की एज में लिखा था। क्या आप सोच सकते हो कि ALEXANDER POPE ने सिर्फ 12 साल की एज में इस पोएम को क्यों लिखा होगा? क्योंकि 12 साल की एज तक उनको दुनिया भर की बीमारियां हो गई थी। वो अकेले रहना पसंद करते थे। इस पोएम में वो बताने की कोशिश करते हैं कि जो इंसान अकेले रहना सीख गया वो इस दुनिया में सबसे खुश इंसान है। इस पोएम की पहली लाइन में वो बोलते हैं हैप्पी द मैन, वो इंसान सबसे खुश है, सबसे हैप्पी है, हुज विश एंड केयर, जिसकी इच्छा, विश का मतलब इच्छा और केयर मतलब चिंता, जिसकी इच्छा और चिंता a few paternal acres bound, जिसकी इच्छा और चिंता सीमित है, लिमिटेड है, सिर्फ कुछ एकड़ जमीन में, जो उसको माँ बाप से मिली हो या खुद की कमाई हो। यानी इंसान के पास अगर कुछ एकड़ ज़मीन है तो वो खुश है। Content to breathe his native air, content का मतलब होता है सेटिस्फाइड, ब्रीथ का मतलब सांस लेना। जो इंसान अपनी खुद की जन्मभूमि पर सांस ले सकता है वो सबसे ज़्यादा सेटिस्फाइड है। इन हिज ऑन ग्राउंड, जो खुद की ज़मीन पर सांस ले सकता है, खुल के सांस ले सकता है, वो सेटिस्फाइड है। Whose herds with milk, herds का मतलब होता है उसकी गायें, हर्ड्स का मतलब होता है गायें, विथ मिल्क, उसकी गाय भैंस अगर उसे टाइम टू टाइम दूध दे रही है तो और क्या चाहिए। हुज फील्ड्स विथ ब्रेड, और अगर उसके खेत, फील्ड्स मतलब खेत, अनाज से भरे हुए हों तो और क्या चाहिए। हुज फ्लॉक्स, यानी उसकी भेड़ बकरियां, फ्लॉक्स का मतलब भेड़ बकरियां, सप्लाई हिम विथ अटायर, उसको कपड़े दे रही है ऊन के बने हुए, तो और क्या चाहिए। अटायर का मतलब पोशाक या कपड़े। Whose trees in summer yield him shade, जब उसके पेड़ गर्मियों के टाइम पर उसे छाया दे रहे हैं, एंड इन विंटर फायर, और सर्दियों के टाइम पर उन्हीं पेड़ों को जलाकर आग की गर्मी मिल सकती है, तो और क्या चाहिए ज़िंदगी से। ब्लेस्ड तो वो है, ब्लेस्ड का मतलब ब्लेस्ड तो वो है who can unconcernedly find hours, days and years slide soft away. मतलब ब्लेस्ड तो वो है जो बिना चिंता के, अनकंसर्नडली का मतलब बिना चिंता के देखता है कि उसके घंटे, दिन और साल सॉफ्टली, धीरे धीरे, आराम से पास हो रहे हैं। और ब्लेस्ड तो वो है इन हेल्थ ऑफ बॉडी, जिसकी जो फिजिकली हेल्दी हो, पीस इन माइंड, दिमाग से शांत हो, क्वाइट बाय डे, और शांति से उसका दिन निकलता हो। साउंड स्लीप बाय नाइट, जिसको रात को गहरी और अच्छी नींद आती हो। स्टडी एंड ईज, यहाँ पे स्टडी का मतलब है हार्ड वर्क, उसकी लाइफ हार्ड वर्क में भी निकल रही हो, और रिलैक्स, ईज का मतलब रिलैक्स होकर के भी लाइफ निकल रही हो। तो खुश तो वो इंसान है ना। टुगेदर मिक्स्ड, टुगेदर मिक्स्ड का मतलब हार्ड वर्क भी और रिलैक्सेशन भी, दोनों मिक्स्ड हो। स्वीट रिक्रिएशन, इसका मतलब यह है कि आराम से जिस टाइम कोई काम ना करना पड़े ऐसा टाइम निकले, तो वो इंसान सबसे खुश है। And innocence which most does please with meditation, वो मेडिटेशन भी कर सके, डीप थिंकिंग भी कर सके, प्योरिटी भी हो, तो और क्या चाहिए। दस let me live, मैं ऐसे ही जीना चाहता हूँ, अनसीन, कि कोई मुझे देखे नहीं, सबसे दूर, अननोन, कोई मुझे जाने नहीं, सबसे परे। Thus unlamented let me die, unlamented का मतलब कोई रोए नहीं जब मैं मर जाऊं, जब मैं मर जाऊं तो कोई मेरे लिए रोए नहीं। स्टील फ्रॉम द वर्ल्ड, जब इस दुनिया से चला जाऊं, दूर चला जाऊं। And not a stone tell me where I lie, और मेरे बारे में किसी को पता ना चले कि इसकी कब्र कहाँ दफनाई गई है, कोई पत्थर ना हो मेरी कब्र के ऊपर, कोई ऐसा पत्थर बताने वाला ना हो जो ये बता सके कि मैं कहाँ लेटा हुआ हूँ। वेयर I लाई का मतलब मैं कहाँ लेटा हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये पोएम पसंद आई होगी, समझ में भी आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।